तो मैं आज आपको जिस मूवी के बारे में explain करने वाली उस मूवी का नाम है The Invisible Man जो 2020 में release हुई थी एक horror thriller है IMDB पर इसे 7.1 दिया गया है out of 10 और 76% Google users ने से like किया है तो मूवी के शुरवात होती एक लड़की से जो अपने अमीर boyfriend को छोड़कर रात के अंधेरे में कहीं भागने की कोशिश कर रही थी उसके चहरे का डर साफ बता रहा था कि वो अपने boyfriend से पीछा चुड़ाना चाती है उसके high security system को fail करके वो जंगल से भागते वे एक सुनसान सड़क पर पहुँचा दिया रात के साड़े तीन बज़े थे दूर दूर तक कोई नजर नहीं आ रहा था वो अपनी दोस्त Emily के इंतजार में थी जिससे शायद उसे अपनी plan के बारे में बता होगा लेकिन तभी उसे एक कार अपनी तरफ आती है वो खुश हो जाती है और उस कार की तरफ बढ़ने लगती है ये कोई ओर नहीं उसकी दोस्त Emily ही थी और अब तक हम जिस लड़की के बारे में बात कर रहे थे उसका नाम सिसलिया है बाकी Emily के expression से ऐसा लग रहा था मानों से सिसलिया के भाग जाने के बारे में कुछ नहीं मालूम था इससे पहले वो सिसलिया से कुछ पूछ पाती है उसका boyfriend वहा आ जाता है वो कार का शीशा तोड़ देता है और उसे बाहार निकालने के कोशिश करता है मगर Emily एन वक्त पर गाड़ी भगा ले जाती है फिर कहानी पूरे दो हफते बाद सिप्ट हो जाती है वो अपनी दोस्त के boyfriend के घर पर रुकी थी वो अपने boyfriend से इतना डरी हुई थी कि आज पूरे दो हफतों में पहली बार वो घर से बाहार निकली थी लेकिन एक होड़िट आदमी को देखकर खबरा जाती है और वापस घर के अंदर भाग जाती है उसका दोस्त जेम्स ये सब नोटिस कर रहा था मगर वो से सपोर्ट करता था यहां तक कि डोवेल की आवाज सुनकर भी वो घबरा जाती थी जेम्स देखने जाता है तो वो कोई और नहीं आमली थी लेकिन सेसीलिया उससे देखकर नाराज हो जाती है क्योंकि उसे डर था कि उसका बीएफ आमली का पीछा करते वे वहाँ आ सकता है तब आमली उसे बताती है कि उसके बीएफ ने सुसाइड कर लिया है अब उसे उससे डरने की जरुद नहीं है फिर वो सिसिलिया से पूछती है आखिर उसने सिसिलिया के साथ ऐसा क्या किया था जो उसके दल दमाग में इतना डर बैड़ गया है फिर वो जेम्स और एमली को बताती है कि वो उसे कंट्रोल करता था वो क्या पहन सकती है क्या खा सकती है कहां जा सकती है कहां नहीं जा सकती वो अभी भी यकीन नहीं कर पा रही थी कि उसके जैसा आदमी सूसाइड कर सकता है यहां तक की सिसलिया अपनी मर्जी से कुछ बोल भी नहीं सकती थी सोच भी नहीं सकती थी क्योंकि वो एक साइंटिस्ट था वो उसका दमाग पढ़ लेता था वो बताती है कि उसकी बात ना मानने पर वो उसे टॉर्चर करता था तब एमली उसे एकेंद लाती है कि अब उसे डरने की जरुवत नहीं है हम देख पाते हैं फाइनली सेसिलिया घर के बहार निकलती है इस घर में जेम्स की बेटी भी रहती थी तब ही जेम्स उसे एक लटर देता है वो किसने भेजा था उसमें क्या था वो यहां सस्पेंस रखा गया लेकिन अगले ही सील में हमें यह सस्पेंस भी खतम हो जाता है वो लेटर एडरियन के भाई ने भीजा था जो एडरियन के ट्रस्ट का वकील भी था एमली उसके साथ जाती है उससे मिलने को सिसेलिया को एडरियन की वसीयत के बारे में बताता है वो बताते हैं कि सिसलिया को हर महीने एक लाग डॉलर यानि टोटली पचास लाग डॉलर दे जाएंगे और ये आड्रियन की फ्रॉपर्टी भी ये सुनकर सेसिलिया काफी हैरान थी वो पेपर साइन कर देती है उसे यकीन ही हो रहा था कि आड्रियन उसे इतना कुछ कैसे देखे गया है इसके बाद सीन जेम्स की घर पर सिप्ट होता है सिसिलियन सिंडी का अड्मिशन उसकी फेवरिट कॉलेज में करवा देती है अब जाकर फाइनली सिसिलिया अपनी जिंदगी में खुल कर जीप आ रही थी वो बहुत खुश थी लेकिन कहीं ने कहीं उसका डर पूरी तरह गया नहीं था उसे अक्सर लगता कि कोई उसे देख रहा है रात में सिसिलिया अपने लैप्टोप पर कुछ काम कर रही थी तब ही उसे दर्वाजे के बाहर किसी के होने का हैसास होता है वो चेक करने जाती है जब वो खिचन में देख रही थी तब ही अचानक घर का डोर खुलता है वो काफी डर जाती है मगर बाहर देखने पर उसे कुछ नहीं दिखता वो फटा-फट वापस जाकर दर्वाजे लोग कर लीती है रात में जब सिसिलिया सो रही थी अचानक उसकी ब्लैंकिट उतर जाती है लाइट भी फ्लिकर करने लगती है उसकी आग खुलती है तो वो सामने रखे स्टैचू को देखकर डर जाती है वो कमरे में रखे सोफे को देखती है जो बीच से दबा हुआ था जिसे देखकर ऐसा लग रहा था मानुस पर कोई बैठा हो सिसिलिया जैसे ही चादर उठा कर चलती है तो वो देखती है चादर पर पैरो के निशान मानु कोई इंविजिबल एंटिटी ने उसे अपने पैरो से दबा रखा हो सिसिलिया डर के जैम्स को पुकारने लगती है मगर जैम्स को वहाँ कुछ नहीं दिखता वो सिसिलिया को समझाता है कि तुम्हारे पास्ट की यादित में हौंट कर रही है और कुछ नहीं ये सब धीधरी ठीक होगा नेक्स टे सिसिलिया जॉब इंटरव्यू के लिए गई जब वो अपने ड्राइंग्स दिखाने लगी तो ड्राइंग्स वहाँ नहीं थे और सिसिलिया अचानक बिहोश भी हो जाती है जेम्स उसे होस्पितल से घर ले आता है नेक्स टे वो लोग अड्रियन के भाई से मिलने जाते हैं और उसे वही दवाई दिखाते हैं जिससे उसने अड्रियन को बिहोश किया था वो बताती है मैंने उसे खो दिया था वो वापस मेरे पास कैसे आई और मैं आपको बता दू दोस्तों मूवी की शुरुआत में ये जो दवा दिखाई गई है एड्रियन नहीं उठाई थी जब सिसिलिया मांसे भागी थी सिसिलिया का मानना था एड्रियन उसके साथ कोई गेम खेल रहा है वो मारा नहीं है सिसिलिया जानती थी कि वो गायब होने वाली मशीन पर काम कर रहा था पूरी दुनिया में जानती थी कि वो एड्रियन विग्यान का महान विग्यानिक है इसलिए सिसिलिया शूर थी कि वो मरा नहीं है बस गायब हो गया है और अब वो उसे परिशान कर रहा है उसके बाते सुनकर आडरिन का भाई और जेम्स दोनों ही शौक्ड थे यहां हम जान पाते हैं कि आडरिन का भाई टॉम भी उससे परिशान रहता था यहां वो बस सिसेलिया को यही समझाता है कि खुद पर हावी नहीं होने दो इसके बात सिसेलिया आमली के पर जाती है आमली उससे बहुत गुस्से में थी क्योंकि सिसेलिया की अकाउंट से उसे धंकी भरा एमेल गया था इसलिए आमली उसे वहां से जाने को बोलती है सिसेलिया कुछ समझ नहीं पा रही थी उसके साथ यह सब क्या हो रहा है वो बहुत कोशिश करती है अपनी बात आमली को समझाने की मगर वो उसकी एक नहीं सुनती घर वापसा कर सेसिलिया अपने एकाउंट चेक करती है जिससे वागई एक बेहुदा एमेल आमली को भीजा गया था सेसिलिया काफी परिशान हो जाती है संडी उससे देखने आती है वो फ्लॉर पर लेट कर रो रही थी संडी उससे बात करके उसका मन हलका करना चाहती थी मगर जैसे ही सेसिलिया फ्लॉर से उटने लगती है कोई अधरस चीज संडी को बहुत जोर से धपड़ मारती है वहाँ James प्या जाता है, Cecilia उन्हें समझाने की बहुत कोशिश करती है कि ये सब वो नहीं कर रही है, मगर James इतना गुस्ते में था कि वो उसकी कोई बात नहीं शुनता, और उससे वहाँ से जाने को बोलता है उस राद जेम्स से सिंटी को लेकर वहाँ से चला जाता है अब सिसीलिया घर पर बिल्कुल अकेली थी वो गुस्से में आडरिन को पुकारने लगती है फिर वो लिविंग रूम में के फ्लॉपर कुछ डाल देती है और एक कौने में बैठ जाती है ताकि अडरिन उस पर आए तो उसके सबूत के तोर पर उसके फूट प्रिंट्स मिल जाएंगे जिसे वो जेम्स को दिखा सके मगर काफी देर इंतिजार करने के बाद भी अडरिन नहीं आता तो सिसीलिया को एक आइडिया आता है वो उसके सेलफ़ोन पर कॉल करती है जो उसी के आटिक में बज रहा था वो चेक करने जाती है तो उसे वहाँ अडरियन के सेलफ़ोन जिसमें सिसीलिया की इस घर की फूटोस थी गाड़ी की चाबी अपनी खोई हुई ड्राइंग और एक चाकू मिलता है जब वो यह सब देखी रही थी तब ही एडरियन के फोन पर एक मेसेज आता है सर्प्राइस तब ही सिसीलिया को डॉर खुलने के आवाज आती है तो वो उसी चाकू को उठा लेती है और जैसी वो नीचे देखती है तो वो एक पेंट का डबा सीडी पर डालती है कर देता है वो खुद को छुडाने की बहुत कोशिश करती है मगर एडरियन उसे लगतार हॉट करता रहता है लेकिन सिसीलिया लगतार फाइड बैक कर रही थी वो खुद को छुडाकर घर के बाहर भागती है सुनसान सड़क पर जाकर वो एक कैब मंगाती है वो वापस एडरियन के विला पर जाती है जो अब उसकी प्रॉपर्टी था वहाँ उसे अपना कुद्टा मिलता है वो एडरियन के लैब में जाती है वहाँ एक अजीब सी मश्रीन थी खलती से एक बटन प्रेस होने पर वो इन्विजिबल होने वाला कॉस्टिम उसके सामने आ जाता है जिससे लेकर वो बैडरूम के वाडरोब में छुप जाती है क्योंकि अपने कुद्टे के भोकने से वो जान चुकी थी कि एडरियन आ चुका है लेकिन जैसे तैसे करके सिसिलिया मांसे भागाती है वो आमली को मिलने बुलाती है वो आमली को बताने लगती है इससे पहले वो उसे कुछ समझा पाती एडरियन आमली को जान से मार कर चाकुस के हाथ में पकड़ा देता है पूलिस उसे पागल खाने पहुंचा देती है वो लोग उसे बिहोश कर देती है वो बहुत कोशिश करती है समझाने की मगर कोई नहीं सुनता सेसीलिया से पूछताज शुरू होती है जेम्स भी वही था वो से बताने की कोशिश करती है उस सूट के बारे में मगर वो जानती थी आडरिन यहीं है पूचताच के दोरान डॉक्टर सिसीलिया को बता दिये कि वो प्रेगनेंट है ये सुनकर सिसीलिया शॉक्ट हो जाती है वो समझ गई थी इसलिए आडरिन उसके पीछे पड़ा है मगर अचाहे जो हो जाए सिसीलिया वहाँ वापस नहीं जाने वाली थी वो जानती थी आडरिन हर वक्त उस पर नजर रखे वे है उसी रात वो अपने हाथ की नस काट कर सुसाइड का नाटक करती है जिस पर उससे रोकने के लिए आडरिन आता है वो उसी पैंसे उस पर हमला कर देती है जिससे उसका इन्विजिबल सूट खराब हो जाता है एक पुलिस वाला उसे देख लेता है वो उसे भी मार देता है और फिर सिसीलिया पर हमला कर देता है वो वहाँ से भागती है तो एड्रेन दो और पुलिस वालों को मार देता है वो अपने रास्ते में आने वाले सारे पुलिस वालों को मार रहा था लेकिन सेसीलिया अब और वरदास नहीं कर सकती थी वो गान उठाकर उसका पीछा करती है और वहाँ से बाहर निकल जाती है अब उन दोनों में चूहे बिल्ली का खेल शुरू हो गया था बाहर बारिश बहुत तेज थी एड्रेन जेल से भाग जाता है संदी को मारने जा रहा था वो जेमस को कोल करके बताती है कि संदी की जान खत्रे में है और खुद भी एक की गाड़ी लेकर घर की तरह भागती है इधर जेमस घर पहुंच आता है मगर एड्रेन उस पर भी हमला कर दिता है उसे तब तक मारता है जब तक वो अदमरा नहीं हो जाता इतने में सेसील्यय महा आ जाती है वो उस पर fire spray करके एक के बाद कई गोलिया मारती है तब जाकर आड्रिन पूरी तरह visible हो पाता है लेकिन ये क्या चैसे सिसिलिया मास को उतारती है उसके पीछे कोई और नहीं Tom था पुलिस की एक टीम को आडरिन के घर बेज़ता है तो आडरिन अपने ही घर के बेसमेंट में बन्दा हुआ था लेकिन सिसिलिया जानती थी आडरिन कोई विक्टिम नहीं है वो सिसिलिया को यकिन दलाना चाहता था कि वो सुधरा है सिसिलिया उसे कहती है सच कहने के लिए और उनकी बातें बाहर गाड़ी में बैठकर जेम्स सुन रहा था लेकिन यहां सीन अलग ही टर्न लेता है आड्रियन खुद का गला काट लेता है मगर सचा ही हम समझ पाते है कि उसने खुद को नहीं मारा बलकि सेसिलिया ने ही वो इन्विजिबल सूट पैन कर उसका कतल किया था और ये बात जेम्स भी समझ गया था तो इस तरहा आड्रियन का अंतो जाता है और अब जाकर सेसिलिया चैन के सांस ले पाती है तो गाइस ये कहानी तो यहीं खत्म हो जाती है सेसिलिया ने अपनी हिम्मत और तमाग के दम पर अपना बदला तो ले लिया था आप लोग मुझे बताएगा क्या आपको ये कहानी कैसी लगी और मेरा एक्स्क्राइशन कैसा लगा कमेंट कीजेगा और ऐसी ही मैंनी मौर वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को प्लीज लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे दोस्तों के शाथ शेयर कीजे बैल आइकन प्रेस कीजे थैंक्यू सो मच बाइ-बाइ